हेलो स्टूडेंट्स, आज हम नॉलेज एंड करिकुलम की क्लास में जो टॉपिक डिस्कस करेंगे that is centralised approach of curriculum development, अर्थात पाठ्यक्रम विकास की केंद्रीकृत व्यवस्था। आइए जानते हैं कि यह केंद्रीकृत व्यवस्था क्या है पाठ्यक्रम निर्माण संबंधी। एक्चुअल में देखा जाए तो centralised refers to the condition whereby the administrative authority of education is vested not in local community but in central body. इस स्टेटमेंट का क्या मीन है कि जो केंद्रीकृत व्यवस्था है वो एक इस तरह की व्यवस्था है जिसमें पाठ्यक्रम निर्माण संबंधी जो भी प्रशासनिक अधिकार होते हैं, ठीक है, वो लोकल कम्युनिटी यानी कि जो स्थानीय, ठीक है, जो स्थानीय संगठन होते हैं उनके पास नहीं होते हैं, बल्कि in the hands of central body, ठीक है। ये सब डिसीजंस, ये सब जो है, ये सब किस लेवल पे किए जाते हैं, केंद्रीय स्तर पर, ठीक है। मीन्स कि पाठ्यक्रम विकास से संबंधित जितने भी अधिकार होते हैं, ठीक है, जितनी भी पावर होती है वो केंद्रीय स्तर के केंद्रीय केंद्र के पास होती है, ठीक है। स्थानीय संगठनों का उनमें कोई भी हाथ नहीं होता, उनकी कोई भी भूमिका नहीं होती है, ठीक है। और इसी के साथ ही this central body has complete power over all resources, ठीक है। और इसी सेंट्रल बॉडी के पास सारी पावर होती है किससे संबंधित, like money, information, people, technology etcetera, ठीक है। पाठ्यक्रम निर्माण से संबंधित जितने भी रिसोर्सेज हैं उन पर उनसे रिलेटेड पावर भी किसके पास होती है, सेंट्रल बॉडी के पास होती है, केंद्र के पास होती है। And it also decide the content of curriculum, controls the budgeting, ठीक है, बिल्डिंग ऑफ एजुकेशनल फैसिलिटीज़, ये सब अधिकार भी किसके पास होते हैं, किसके अकॉर्डिंग किया जाता है, केंद्र सरकार के अनुसार, ठीक है। एंड जो ये सेंट्रलाइज करिकुलम होता है empower students to have a access to same education no matter where they live. Means कि जो सेंट्रलाइज करिकुलम होता है वो नेशनल लेवल पर सभी के लिए एक समान पाठ्यक्रम रखता है, ठीक है। इससे फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो जो स्टूडेंट्स हैं, विद्यार्थी हैं, वो कहाँ रह के शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक इस तरह की पाठ्यक्रम की व्यवस्था करता है जो राष्ट्रीय स्तर पर हो सकता है, होता है, ठीक है, आप कह सकते हैं।
And there is a specific group that has been appointed as managing body of learning resources that goes from creation of curriculum and up to implementation. अब हम कह सकते हैं कि जो केंद्र है अपने स्तर पर, ठीक है, केंद्र अपने स्तर पर एक ऐसे विशिष्ट ग्रुप का को अपॉइंट करता है जिसका कार्य क्या होता है, मीन्स कि अधिगम संबंधी संसाधनों का प्रबंधन करना, ठीक है, उनको मैनेज करना। और जिनका रोल क्या होता है, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है करिकुलम कंस्ट्रक्शन से लेकर और उसकी फंक्शनिंग तक, ठीक है, उसे इम्प्लीमेंट करने तक, क्रिएट करने से लेकर, ठीक है, कंस्ट्रक्शन से लेकर उसे इम्प्लीमेंट करने तक उस ग्रुप की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ओके, नाउ अब अगर हम बात करें संक्षेप में तो हम कह सकते हैं कि जो केंद्रीकृत व्यवस्था है पाठ्यक्रम की, वो बिना किसी भेदभाव के सभी को विकास के समान अवसर प्रदान करता है। और इसमें जो है पाठ्यक्रम का निर्माण है वो केंद्रीय स्तर पे किया जाता है और सारे देश की शिक्षण संस्थाओं में उसे ही अपनाया जाता है। और इसका रीज़न क्या है, इससे क्या होता है, जो शिक्षा है, ठीक है, एजुकेशन है, उससे उसके करिकुलम में, उसके पाठ्यक्रम में एक रूपता आती है, ठीक है। तभी हमने कहा था अभी पीछे कि यूनिफॉर्म कंटेंट, ठीक है, सबके लिए एक समान। लेकिन इसी के साथ साथ इसका एक ड्रॉबैक भी है, ठीक है, क्योंकि इसका जो निर्माण है वो राष्ट्रीय स्तर पे किया जाता है और केंद्र द्वारा किया जाता है। तो जो केंद्र है वो आ, किसी पर्टिकुलर क्षेत्र की स्थानीय आवश्यकताओं, ठीक है, उनकी जो वैल्यूज़ हैं, ठीक है, उन उनके बारे में उन्हें कोई नॉलेज नहीं होती, ठीक है ना, किसी भी पर्टिकुलर जो आ, कोई क्षेत्र है उसकी स्थानीय आवश्यकताओं के बारे में। तो जो स्थानीय आवश्यकताएँ हैं, ठीक है, उस पर्टिकुलर क्षेत्र की, वो इस नेशनल लेवल का जो करिकुलम होता है उसमें वो पक्ष क्या रह जाता है, एक तरह का इग्नोर हो जाता है, उपेक्षित रह जाता है, ठीक है। और लेकिन देखा जाए तो जो ये नेशनल करिकुलम इस तरह से तैयार होता है, that is common programme of study in schools, ठीक है, जो राष्ट्रीय स्तर पर सभी स्कूल्स में ये जो करिकुलम का प्रोग्राम है वो क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। यूनिफॉर्मिटी ऑफ कंटेंट, कंटेंट की यूनिफॉर्मिटी क्या होती है, एक जैसी होती है। सेंटें ये स्टैंडर्ड इन एजुकेशन, जो एजुकेशन के स्टैंडर्ड होते हैं वो भी सारी जगह क्या होते हैं आपके, सेम होते हैं, ठीक है, सारे देश में एक समान होते हैं।
ठीक है, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट का रोल क्या होता है इसमें, और central government establishes broad educational policies. जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है वो एजुकेशन के रिगार्डिंग जितनी भी पॉलिसीज़ होती हैं उनको बनाती है, ठीक है, फॉर स्कूल करिकुलर डेवलपमेंट, ठीक है, जो स्कूल की शैक्षिक विकास है उसके लिए, ठीक है। अब देख लेते हैं कि और क्या बातें जो है केंद्रीकृत व्यवस्था के बारे में ध्यान रखने योग्य हैं। You can also note down. अभी हमने बात की थी नंबर वन, सब्जेक्ट और कंटेंट is decided upon centrally, ठीक है, जो कंटेंट है उसका उससे रिलेटेड जो डिसीजन है वो भी केंद्रीय स्तर पे लिए जाते हैं, ठीक है। नंबर टू, जब हमने अभी बात की जो कंटेंट है वो उसका डिसीजन भी, उसके उससे रिलेटेड डिसीजन भी जब केंद्रीय स्तर पे लिए जा रहे हैं, then naturally subject और content evaluation instruments and develop centrally, तो जो उसका मूल्यांकन करने हेतु साधन है, ठीक है, जो जो विषय वस्तु है, जो सब्जेक्ट है, उसका मूल्यांकन करने हेतु जो साधन है, ठीक है, उनका विकास भी किसके स्तर पे किया जाएगा, केंद्रीय स्तर पे किया जाएगा, by ministers of education and examination board. I think ये दो पॉइंट आपके माइंड में क्लियर हो गए होंगे। नंबर वन, जो सेंट्रलाइज्ड जो सेंट्रलाइज प्रोसीजर होता है करिकुलम डेवलपमेंट, इसमें जो कंटेंट होता है that is decided by centre, okay, and the content evaluation instrument they are also developed by the centre, ठीक है। एंड सर्टिफिकेशन, ठीक है, सर्टिफिकेशन रिलेटेड टू करिकुलम, उसके ऊपर भी किसका कंट्रोल होता है, सेंटर का, ठीक है। And the text books must be also approved by Ministry of Education before the use of books in schools, ठीक है। अगर कोई भी स्कूल्स में बुक टेक्स्ट बुक जो है वो यूज़ करते हैं, उनका अप्रूवल भी बाय किसके होना चाहिए, बाय मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ठीक है, क्योंकि उसका कंट्रोल किस पे है, अभी हमने कहा कि केंद्र स्तर पर है, तो उन्हीं के अप्रूवल की आवश्यकता होती है, ठीक है। Now these were some points to be note down about centralized curriculum development. Now let us see, एक बार फिर से हम कह सकते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हो सकती हैं सेंट्रलाइज्ड करिकुलम के या होते हैं। The textbooks for this curriculum are centrally approved and are available at low prices.
जो इस के अकॉर्डिंग, इस सेंट्रलाइज करिकुलम के अकॉर्डिंग जो टेक्स्ट बुक्स है उनका निर्माण किया जाता है वो सेंट्रली अप्रूव्ड होती हैं, ठीक है, उन्हें केंद्र स्तर पर मान्यता प्राप्त होती है और उनकी जो प्राइस होती है वो भी क्या होती है, लो होते हैं, ठीक है। Next, the transfer from one school to another is easy because the student can continue from where he had left in the previous school. इस तरह की जो करिकुलम का जो सबसे बड़ा बेनिफिट है कि अगर सपोज़ कि ड्यू टू सम सर्कमस्टांसेस, ठीक है, अगर किसी विद्यार्थी को या किसी स्टूडेंट को एक स्कूल छोड़कर दूसरे स्कूल में एडमिशन लेनी पड़ती है तो उसे उसका कोई लॉस नहीं होता है बिकॉज़ उसका वही करिकुलम क्या है वहाँ सेम है। और इसका रीज़न क्या है, हम बार बार बोल रहे हैं कि जो पाठ्यक्रम है उसका निर्माण कैसे किया जाता है, राष्ट्रीय स्तर पर किया जाता है और केंद्र द्वारा किया जाता है, केंद्रीय स्तर पर किया जाता है, ठीक है। Now next, it focus on fulfilment of national needs more effectively. अभी हमने ऊपर बात की थी जब हम डिस्कस कर रहे थे सेंट्रलाइज्ड करिकुलम डेवलपमेंट के बारे में, तो हमने कहा था कि इसमें स्थानीय, ठीक है, जो स्थानीय लोगों की नीड्स होती है, आवश्यकताएँ होती है क्षेत्र की, उनको उनकी तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता, ठीक है ना। तो इट मीन्स कि it focus on fulfilment of national level needs, जो राष्ट्रीय स्तर की आवश्यकताएँ होती हैं, राष्ट्र की आवश्यकताएँ होती हैं, उन्हीं की उन्हीं की फुलफिलमेंट के ऊपर इनकी जो उनका जो फोकस है वो मेन होता है, ठीक है। Next, it can't be implemented effectively because it provides detailed instructions to teacher which might not be followed. कई बार इसे इम्प्लीमेंट करना ज़्यादा प्रभावपूर्ण ढंग से, ज़्यादा बेहतर ढंग से इसे इम्प्लीमेंट करना भी आ, मुश्किल हो जाता है, कठिन हो जाता है। क्यों? Because it provides detail instructions to teachers, क्योंकि इस तरह के करिकुलम को इम्प्लीमेंट करने के लिए बहुत सी इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं, ठीक है, और जो टीचर्स हैं वो उन इंस्ट्रक्शंस को प्रॉपरली फॉलो नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो तभी हम कह रहे हैं कि जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है sometimes it is not effectively clear. Now the next point is the quality of this curriculum is good because it is developed by professional curriculum team. अभी हमने पहले बात की थी कि एक स्पेसिफिक ग्रुप अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट उसी के रिगार्डिंग है कि जो इस तरह का पाठ्यक्रम होता है इसकी जो क्वालिटी होती है, गुणवत्ता होती है, वो बहुत ही अच्छे स्तर की होती है, उत्तम स्तर की होती है। क्यों? क्योंकि जो इसका निर्माण है, इसका विकास है, वो एक प्रोफेशनल करिकुलम टीम के द्वारा किया जाता है, ठीक है। Now let us see some advantages of centralized curriculum.
प्रोसीजर। <clears throat> जो सबसे बड़ा बेनिफिट है इसका वो ये है कि effective control over the entire administration system. ठीक है, इस तरह की व्यवस्था संपूर्ण प्रशासनिक जो सिस्टम है उसके ऊपर अपना कंट्रोल रखती है। ठीक है, क्योंकि नेक्स्ट बात है कि अगर केंद्रीय स्तर पर है तो सभी चीज़ों का बहुत ज़्यादा बेहतर ढंग से उसे ऑब्जर्व किया जा सकता है, उसके ऊपर कंट्रोल किया जाता है। ठीक है, ज़्यादा प्रभावी, प्रभावपूर्ण ढंग से। Next, uniform policies policies, methods and procedures of administration. क्योंकि ये राष्ट्रीय स्तर का, इस स्तर पर जो इस व्यवस्था के अनुसार राष्ट्रीय स्तर पर जो है करिकुलम वो तैयार किया जाता है, इसीलिए जो इसमें एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड एडमिनिस्ट्रेशन का प्रोसीजर है, प्रशासन की प्रक्रिया है वो, ठीक है, मेथड्स हैं वो, एक समान पॉलिसीज़ हैं वो वो सभी क्या रहती हैं, यूनिफॉर्म रहती हैं, सारी जगह क्या रहती हैं, ये एक समान रहती हैं। And effective central control of administration checks, और अभी हमने बात की कि इसमें एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर एक इफेक्टिव कंट्रोल रहता है। ठीक है, what type of control, what is the role of this control, ये कंट्रोल क्या चेक करता है, द अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटी। ठीक है ना, कि अथॉरिटी के द्वारा कुछ गलत डिसीजन तो नहीं लिया जा रहा, ठीक है, वो चेक करता है। मिस यूज़ ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, इसमें भी वही सेम है कि प्रशासन के द्वारा किसी भी तरह की किसी भी पावर का कहीं पर कोई गलत इस्तेमाल या गलत उपयोग तो नहीं किया जा रहा है। ठीक है, तो एट लास्ट हम कहना चाहेंगे कि जो सेंट्रलाइज्ड करिकुलम डेवलपमेंट की प्रक्रिया है, ठीक है, केंद्रीय व्यवस्था है जो पाठ्यक्रम विकास संबंधी, उसमें जो सारी डिसीजन मेकिंग है पाठ्यक्रम निर्माण से संबंधित, वो किस पर होती है, केंद्रीय स्तर पर होती है। और इसमें स्थानीय संगठनों का, ठीक है, उनका कोई रोल नहीं होता है। इसमें जो कंटेंट होता है उसमें क्या होती है, यूनिफॉर्मिटी होती है। प्रोसीजर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन उसमें भी क्या होती है, यूनिफॉर्मिटी होती है। ठीक है, These were some characteristics and advantages and concept of centralized curriculum development. I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। कल हम इसके बारे में और बात करेंगे। Thank you, have a nice day.